नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके ही चैनल में जिसका नाम है दाराइटस्टैप अगर दोस्तों आपके हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कीजिए साथ में बैल आइकन जरूर प्रैस कीजिए ताकि आपको ऐसी अच्छ अच्छी वीडियो की नोट भी किसी मिलती रहे सबसे पहले दोस्तों आज की वीडियो का टैटल दो देखके आप समझेगे होंगे कि आज की वीडियो हमारे किस टॉपिक के उपर है तो दोस्तों आपने सही पढ़ा दोस्तों आपको मैं आज एक ऐसी न्यूस देने वाला हूँ जिसे सुनकर एक पल के लिए आपका दिमाग खराब हो जाएगा तो दोस्तों आपने सही सुना मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आज कल जिस WhatsApp को आप यूज कर रहे हो क्या आपने कभी सोचा है कि क्या वो WhatsApp ओरिजिनल है या फिर फेक है तो दोस्तों आज कल Play Store में एक फेक WhatsApp अपडेट आ रखा है जिसे कई लोगों ने डाउनलोड कर दिया और उसका सिकार भी हो गए तो दोस्तों आपको मैं बता दूँ कि यह WhatsApp का अपडेट है नॉर्मली आपको प्ले स्टोर पर आप जैसी खोलोगे तो वहाँ पर आप WhatsApp डालते हो तो उसके जगा पर एक WhatsApp अपडेट करके एक application आजाती है जो हो वह WhatsApp की तरह है और लोग सोचते हैं कि वह नॉर्मली असली WhatsApp है और उसको डाउनलोड कर लेते हैं जिसके वज़े से जब वह डाउनलोड हो जाता है तो आपकी privacy को बहुत जाता खत्रा हो जाता है दोस्तों आपकी important document होगे आपकी photos हो गई या फिर आपकी वीडियो हो गई जो important घर से related जो भी वीडियो वगेरा हो गई वो सारी leak उन्हें खत्रा बढ़ जाता है नॉर्मली ये हूबा हूँ WhatsApp की तरह दिखने वाला है WhatsApp का जो logo है बिलिकुल वैसा ही या फिर फेक है तो दोस्तों नॉर्मली इस वर्टसप का नाव WhatsApp अपडेट करके एक application है तो आप इस application को download कभी भी ना करें और आप कैसे पता लगाओगी कि आपका WhatsApp और्जिनल है या फेक है वीडियो में आगे बने रही है तो दोस्तों आप जहें देख सकते हो बचके रहनारे बाबा आ गया WhatsApp का फेक अपडेट तो दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप कि प्रकाच चेक करोगे कि आपका WhatsApp फेक है या और्जिनल है सिंपले आपको जब प्ले स्टोर पर जाओगे तो वहां पर अगर WhatsApp डाउनलोड कर रहे है तो आपको यह देखना जरूरी है कि यह कितने लोगों ने डाउनलोड करा है जैसे कि मैंने WhatsApp डाला प्ले स्टोर में आप देख सकते इसको वन बिलियन लोगों ने डाउनलोड करा है मकर जो फेक WhatsApp है उसे कुछ ही लोगों ने डाउनलोड करा है जैसे एक लाग लोगों ने डाउनलोड करा है दो लाग लोगों ने डाउनलोड करा होगा और जो और जो और्जिनल WhatsApp है उसे वन बिलियन लोगों ने डाउनलोड करा है ये आप जरूर देखें तभी इसको डाउनलोड करें सेकंड मैं आपको बतायता हूँ वर्टसप में नॉर्मली आप इमेल देख सकते हो जैसे आप वर्टसप डाउनलोड करने हो उससे पहले इमेल देख लोगे आप यहाँ पे android.support.whatsapp.com लिखा हो अगर यह नहीं लिखा इसके जगा पे कुछ और इमेल लिखी वी है तो समझ लेना कि वो वर्टसप फेक है असली इमेल android.support.whatsapp.com लिखा हो यह और उसके बाद आप आप एडर्स भी चेक कर सकते हो जैसे इसमें लिखा हो 1601 विलो रोड मिलोनो आप पूरे रिव्यू में से कम से कम 10, 20, 50 रिव्यू के बाद उनके रिव्यू पड़ो तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी क्योंकि अब आप बोलोगे fake whatsapp की rating तो इतनी अच्छी है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ fake whatsapp जब भी कोई नई application launch होती है तो उसकी normally वो बहुत से earning app होती है उनको मिलता है कि वो उसकी publicity करें वो लोगों से download करवाते हैं अच्छी rating देलवाते हैं ताकि लोग उन्हें अच्छी rating करेंगे उसके एवज में उनको दस पैसा पर पर अच्छी rating देने के 10 पैसे से लेके 80 पैसे तक मिलता है और लोग उन्हें rating देते हैं अच्छी मगर दोस्तों आप rating पर ना जाइए आपको मैंने जो बताया उस चीज का ध्यान रखिए वट्सप जो मैंने आपको बताया है उन चीजों का ध्यान रखिए और सेफ रही है दोस्तों और दोस्तों अगर आपको आज के हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज से लाइक करना अगर आपके कोई भी कोश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट सकते हैं आपके हर सवाल का जवाब हम जरूर देंगे और जितनी भी हमारे नए मैमान है उनसे हाज स्क्राइब करके जाना आपका दिन शूब कल मिलते नई वीडियो के साथ